इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत यह फेफ़णों के infections में असरदार है जैसे निमोनिया कान, गले, नाक के sinus, मूत्र मार्ग, तवचा, मुलायम उतक, हड्यां और जोड. इसका इस्तेमाल सरजरी के दौरान संक्रमन को रोखने में भी किया जाता है. पेट खराब होने से बचाव के लिए पुल्मोसेफ 500 टेबल रहेगा. डोज इस बात पर निर्भर करेगी कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं. लेकिन आपको अपने डॉक्टर द्वारा बताएगा ए अनुसार इस एंटीबाउटिक का कोर्स हमेशा पूरा करना चाहिए. जब तक आप पूरा न कर लें, तब तक इसे लेना बंद न करे भले ही आपको बहतर महसूस होने लगा हो. अगर आप इसे समय से पहले लेना बंद करते हैं, तो कुछ बैक्टीरिया जीवित रह सकते हैं और इंफेक्शन वापस आ सकता है. यह दवा फ्लू या सर्थी जैसे वाइरल इंफेक्शन के लिए काम नहीं करेगी. ज़रूरत न होने पर भी एंटीबाउटिक का इस्तिमाल करने से यह भविश्य में होने वाले संक्रमन के लिए कम प्रभावी हो सकता है. इस दवा के सबसे आम साइड इफेक्ट में रैश, उल्टी, लीवर एंजाइम में बढ़ जाना, मिचली आना और डायरिया, दस्ट शामिल हैं. य लेकिन अगर वे आपको परेशान करते हैं या कुछ दिनों से अधिक समय तक रहते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं. इसका उप्योग करने से पहले अगर आपको किसी भी एंटीबाउटिक से अलजी हैं या किड्नी या लिवर समबंधी कोई समस्या हो तो आपको अपन डॉक्टर को बताना चाहिए. आपको अपने डॉक्टर को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं क्योंकि उन पर इस दवा का असर पर सकता है या वे इस पर असर डाल सकती हैं. गर्भवती और स्तनपान करने वाली माताओं को इसका करने स से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और और